नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं SPN9news. rahul gandhi लगातार गौतम अडानी और देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर कई खुलासे करते हुए नजर आ रहे हैं। इन खुलासों में जनता का पैसा, करोड़ों के धांधली, सरकारी चीजों को बेचना, ये सब शामिल है। अब ऐसे में देखा जाए तो जेपीसी की जांच की मांग कही जा रही है। वहीं यहां पर बार-बार राहुल गांधी गौतम अडानी पर कई सवाल खड़े करते हुए देश के प्रधानमंत्री पर निशाना साध रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ देश के प्रधानमंत्री 18 से 22 अगस्त को एक विशेष संसद सत्र की संसद सत्र की शुरुआत करने की बात कर रहे हैं, जिसमें यहाँ पर कई मुद्दों पर चर्चा होंगी। यूनिफॉर्म सिविल कोड के मुद्दे पर भी चर्चा होगी। यहाँ पर जो सदन का विशेष सत्र बुलाया जा रहा है, इसमें यहाँ पर एक राष्ट्र और एक चुनाव को लेकर भी चर्चा होंगी। लेकिन यहाँ पर राहुल गांधी की बात कही जाए तो गौतम अडानी का मुद्दा प्रेस कॉन्फ्रेंस से लेकर वो भरी संसद में उठाते हुए नजर आएंगे। अगर यहाँ पर विशेष सत्र की शुरुआत होगी तो क्या राहुल गांधी अपना गौतम अडानी का मुद्दा सदन में उठाते हुए नजर आएंगे या फिर यहाँ पर केंद्र सरकार के ही मुद्दों को लेकर चर्चाएं की जाएंगी? इसी बीच यहाँ पर राहुल गांधी गौतम अडानी पर क्या कुछ कहते हुए नजर आ रहे हैं, देखिए जरा।
और प्रधानमंत्री को साफ कहना चाहिए, देश को बताना चाहिए और छत्तीसगढ़ के युवाओं को बताना चाहिए कि वो अदानी जी पर इंक्वायरी क्यों नहीं करवा रहे हैं। ऐसी क्या बात है कि नरेंद्र मोदी जी अदानी जी पर इंक्वायरी नहीं करा सकते हैं। दो तीन सवाल हैं भाई और बहनों, युवाओं। ये जो हजारों करोड़ रुपए हिंदुस्तान से बाहर गया, ये पैसा किसका था? पहला सवाल, ये अदानी जी का पैसा नहीं था, ये किसी और का पैसा था। किसका पैसा था? ये पहला सवाल है। प्रधानमंत्री जी कोई इंक्वायरी नहीं करवाएंगे। मैं आपको साफ कह देता हूं, हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री अदानी जी पे कोई इंक्वायरी करा ही नहीं सकता, क्योंकि अगर उसका इंक्वायरी का नतीजा निकल गया तो नुकसान अदानी जी को नहीं होगा, नुकसान किसी और को होगा।
जैसे कि आपने राहुल गांधी को सुना, उसके बाद एक सवाल यहाँ पर बन जाता है कि सदन में राहुल गांधी ने गौतम अडानी के मुद्दे को उठाया था, जिसके बाद यहाँ पर संसद सदस्यता रद्द करवाने के लिए मानहानि का केस राहुल गांधी पर दर्ज किया गया। एक बार फिर से अगर यहाँ पर सदन की कार्यवाही शुरू होगी और यहाँ पर तमाम पार्टियां मौजूद होंगी और ऐसे में अगर राहुल गांधी भी मौजूद होंगे और गौतम अडानी पर अगर उन्होंने इस पूरे मामले को लेकर चर्चा की तो क्या यहाँ पर एक बड़ा खुलासा होता हुआ या एक बड़ी कार्यवाही होती हुई नजर आएगी? क्या लगता है आपको? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद।